नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है global Atomy network team warrior में। दोस्तों दोस्तों गुड न्यूज़ है और सभी लोग एक्साइटेड होंगे और डेफिनेटली क्यों नहीं होना भी चाहिए। और 11 नवंबर को Atomy लॉन्च होने वाली है और लॉन्चिंग से पहले जो प्रोडक्ट ऑनलाइन परचेजिंग करना उसका जो प्रोसेस है आप सभी को मालूम होना चाहिए। और जैसा कि Atomy इंडिया की तरफ से Atomy ऑफिशियल ग्रुप में ऑलरेडी ये चीज़ें आ चुकी हैं, तो Atomy इंडिया की जो वेबसाइट है उससे आप ऑनलाइन परचेजिंग किस प्रकार से कर सकते हो, जो स्टेप्स हैं वो 11 स्टेप्स हैं, उस स्टेप्स के बारे में हम यहाँ पे स्टेप वाइज डिस्कस करेंगे। तो जो लोग नए हैं हमारे इस यूट्यूब चैनल पे, जितने मेंबर्स हैं, आशा करता हूँ कि इस यूट्यूब को आप सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको Atomy पॉइंट ऑफ व्यू सही और सटीक जानकारी टाइम टू टाइम हमारे चैनल के माध्यम से, Team Warrior के माध्यम से आपको मिलती रहेगी। दोस्तों चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं कि किस प्रकार से आप Atomy India online shopping portal से आप ऑनलाइन शॉपिंग कर पाएंगे। आपको पता है कि Atomy एक ऑनलाइन ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म की तरह एक शॉपिंग पोर्टल है जो कि 11 नवंबर को लॉन्च हो रहा है और सभी के जो इंतज़ार की घड़ी है वो ख़त्म हो रही है 11 नवंबर को। और सभी लोग जो Atomy में रजिस्टर्ड हैं और जिनकी केवाईसी कंप्लीट हो चुकी है वो ही लोग ऑनलाइन शॉपिंग कर पाएंगे। जिसका केवाईसी कंप्लीट नहीं हुआ है तो वो लोग ऑनलाइन शॉपिंग नहीं कर पाएंगे यहाँ पे। ओके, तो सबसे रिक्वेस्ट है कि सभी अपनी पहले केवाईसी कंप्लीट कीजिए, उसके बाद आप शॉपिंग कर सकते हैं। जो फर्स्ट स्टेप है दोस्तों, Atomy इंडिया की वेबसाइट है। जैसे आप लोग अमेजन और फ्लिपकार्ट पे शॉपिंग करते हो, सेम वे में आप Atomy इंडिया की जो वेबसाइट है Atomy dot com slash I N है, अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड आप इसमें एंटर कीजिए और यहाँ पे लॉगिन कीजिए। ये फर्स्ट स्टेप है आपके लिए, ठीक है। <coughs> सॉरी, जैसे ही आप लॉगिन करोगे तो राइट साइड में आपका नाम, ठीक है, और लेफ्ट साइड में जो Atomy के राइट साइड में मार्क देख रहे हैं, रेड स्क्वायर है, शॉपिंग मॉल। लॉगिन करने के बाद आपको शॉपिंग मॉल वाले मेनू के ऊपर क्लिक करना है और जैसे आप शॉपिंग मॉल वाले मेनू के ऊपर क्लिक करेंगे, कोई भी एक प्रोडक्ट सेलेक्ट करना है जिसको आपको बाई करना है। तो सपोज कि आपको टूथपेस्ट बाई करना है तो आपने टूथपेस्ट यहाँ पे सेलेक्ट किया है और इसका जो डीपी प्राइस यहाँ पे बिल्कुल मेंशन होगा यहाँ पे, और उसके बाद बाई नाउ पे क्लिक करना है, जैसा कि ये दिखाई दे रहा है बाई नाउ, ठीक है। उसके बाद फोर्थ जो स्टेप है, बाई नाउ पे जैसे आप क्लिक करोगे, फिल आउट ऑर्डर फॉर्म, आपको ऑर्डर फॉर्म यहाँ पे फिलअप करना है कि टूथपेस्ट जो 50 ग्राम का एक सेट लेना है, दो सेट लेना है, तो वो क्वांटिटी यहाँ पे आपको रिफ्लेक्ट करना है। ओके, फोर्थ स्टेप के अंदर आपको क्वांटिटी यहाँ पे डालना है, राइट। तो ये चार स्टेप हो गए। नेक्स्ट जो फिफ्थ स्टेप है उसमें आपको क्या करना है, यहाँ पे बिल्कुल क्लियरली मेंशन कर रखा है, check your details in distributor information section, PV reflection date. PV reflection date का मतलब क्या होता है कि सपोज करो आप बृहस्पतिवार को ऑर्डर कर रहे हो 12 नवंबर को, तो 12 नवंबर को आप एक दिन आगे, 12 नवंबर को आपने ऑर्डर किया, पेमेंट आपने कर दिया और पीवी का जो रिफ्लेक्शन डेट है आपकी आईडी पे आप एक दिन बाद का चाहते हो या एक दिन पहले का, तो वो आपको इसमें सेलेक्ट करना है डेट, किस दिन आपको पीवी रिफ्लेक्शन डेट 12 नवंबर को शॉपिंग कर रहे हो, 11 की डेट में करना है या 13 की डेट में करना है आपको, 13 तारीख की डेट में। तो कल 11 नवंबर है, कल आप पीवी रिफ्लेक्शन की डेट सेलेक्ट कर सकते हो, 12 नवंबर के लिए भी सेलेक्ट कर सकते हो, राइट। और 13 नवंबर को जो डेट है उसमें एक साइड दिन पहले का कर सकते हो, एक दिन बाद का कर सकते हो, यानी कि एक डेट में एक दिन आगे का, एक दिन पहले का, लाइक that आप कर सकते हैं। पीवी रिफ्लेक्शन डेट आप सेलेक्ट कर सकते हैं और जो डेट आएगी उस डेट में आपकी पर्सनल आईडी पे पीवी रिफ्लेक्ट होगा। ओके, फिर मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको डालना है, एड्रेस यहाँ पे डालना है, ईमेल आईडी और I agree to payment confirmation email. Okay, जब आप मेल पेमेंट कर दोगे तो आपको ईमेल आएगा आपके, और वो ईमेल भी आपको अपने इनबॉक्स में चेक करना है, right. Six step, fill in all the delivery information. काफ़ी लोगों का क्वेश्चन है कि सभी ने केवाईसी कंप्लीट कर चुके हो आप, और उस केवाईसी के दौरान आपको कौन सा एड्रेस आपने अपडेट किया है, जो आधार कार्ड में या वोटर आईडी में जो भी आपका एड्रेस आईडी वेरिफिकेशन हो चुका है, अब आपको प्रोडक्ट ऑर्डर करना है तो आप उस पुराने वाले एड्रेस पे नहीं रहते हो तो नए एड्रेस पे आप अपना एड्रेस चेंज कर सकते हो। तो उसके लिए दो ऑप्शन है, सेम एज अबोव, जिन लोगों ने एड्रेस आईडी वेरिफिकेशन के अंदर आपको चेक करना है कि जो एड्रेस डाला हुआ है वहाँ पे आप अगर रेजिडेंट्स है आपका, अगर आप रहते हैं तो वहाँ पे आप ऑर्डर कर सकते हैं। इसके अलावा अगर कहीं और जगह आप रह रहे हैं तो न्यू डिलीवरी एड्रेस आपको सेलेक्ट करना है, लाइक that. Okay, तो यहाँ पे फिर आपको अपना एड्रेस अपडेट करना है और एड्रेस मोबाइल नंबर जो भी है ये यहाँ पे बिल्कुल क्लियरली मेंशन कर रखा है, सेम एज अबोव और न्यू डिलीवरी एड्रेस। अगर न्यू डिलीवरी एड्रेस आपको करना है तो इस पर न्यू डिलीवरी पे टिक करना है, तो ब्लू कलर का मार्क आपको दिखाई दे रहा है। न्यू डिलीवरी एड्रेस पर आपको यहाँ पे एड्रेस डालना है, मोबाइल नंबर डालना है और कंप्लीट एड्रेस डालना है। उसके बाद पिन कोड वेरीफाई करना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। पिन कोड आपको सर्च पिन पोस्टल कोड पे क्लिक करना है, आपका जो एरिया है वहाँ का पिन कोड डालना है। जैसे पिन कोड डालोगे तो एक लाइन आएगी नीचे, उस पर क्लिक करना है। यहाँ पे सिटी, स्टेट, डिस्ट्रिक्ट तीनों चीज़ें ऑटो फिल आ जाएगा आपके पिन कोड के हिसाब से, और आपके उस एरिया के अंदर Atomy की डिलीवरी है कि नहीं ये आपको पता चल जाएगा। ओके, सातवां step, seventh step, most important step, यहाँ पे enter pin code and click on search postal code. जैसे आप सर्च पोस्टल कोड पे क्लिक करते हैं तो आपके एरिया का पिन कोड डालना है और उसके ऊपर क्लिक करना है, तो सिटी, स्टेट और डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे ऑटो फिल आ जाएगा उस लाइन पे क्लिक करते हैं, पिन कोड वाली लाइन पे, राइट। एट्थ स्टेप दोस्तों, आठवां step, recheck the total selected product and total payment. आपको आपने प्रोडक्ट एक क्वांटिटी ऑर्डर किया है या दो किया है, एक सेट किया है, दो सेट, वो यहाँ पे चेक करना है, रीचेक करना है। उसके बाद पेमेंट कंफर्मेशन देखना है डाउन साइड में।
जो सब टोटल पेमेंट है प्लस में आपका यहाँ पे जीएसटी लगेगा, जीएसटी जो भी है वो टोटल प्राइस, और राइट साइड में टोटल पीवी। तो टोटल प्राइस जो डीपी प्राइस जो भी आपको दिखाया गया है, जब फाइनल प्राइस करने जाओगे तो उसके अंदर ये जीएसटी भी जुड़ेगा, जैसा कि क्लियरली यहाँ पे मेंशन कर रखा है जो भी जीएसटी है। और जीएसटी और प्राइस मिल करके, डीपी प्राइस मिल करके आपका टोटल प्राइस बैठेगा यहाँ पे, और फिर आपको टोटल पीवी दिखा दिखाई देगा राइट साइड में। तो ये आठवां स्टेप कंप्लीट होता है। उसके बाद नाइन्थ स्टेप क्या है, Reverify order information. Reverify order information में आपको सारी डिटेल्स चेक करनी है कि आपने एक क्वांटिटी ऑर्डर किया है, दो क्वांटिटी ऑर्डर किया है, और आपका जो मेलिंग एड्रेस है वो सही है कि नहीं, कंप्लीट एड्रेस सही है कि नहीं, यहाँ पे ये सारी डिटेल्स आपको चेक करनी है। टेंथ स्टेप में आपको क्या करना है, टोटल पैसा है वो आपको पे करना है। यहाँ पे टोटल चेकआउट हो जाएगा, राइट साइड में आप देख रहे हैं, तो ये यहाँ पे पे करना है आपको। और पे करने के लिए जो नेक्स्ट स्टेप है, आपको पेमेंट का जो मेथड है वो सेलेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ पे credit card, debit card, net banking और यूपीआई कोई भी सेलेक्ट कर सकते हैं। और बारहवां स्टेप में कॉन्ग्रेचुलेशंस आ जाएगा कि आपका ऑर्डर सक्सेसफुली प्लेस हो चुका है। तो पेमेंट कैसे सेलेक्ट करते हैं वो देखिए दोस्तों, आप जस्ट रिसीव हुआ है Atomy इंडिया की ऑफिशियल के ऊपर, यूपीआई से आप पेमेंट कर सकते हो। बहुत बड़ी बात है दोस्तों, UPI option for Atomy India online shopping mall. तो गूगल पे, Phone Pe, BHIM, Paytm, Amazon Pay, ये छः पाँच हैं यूपीआई के जो पेमेंट के ऑप्शन, जैसा कि हम सब लोग यूज़ करते हैं। गूगल पे, Phone Pe, BHIM application, Paytm application और Amazon Pay, ये पांच आप यूज कर सकते हो। और नेक्स्ट है net banking payment option for Atomy India. Net banking ICICI bank आप यूज कर सकते हैं, Kotak Mahindra, dates bank, IDBI, Punjab national bank, Indian bank, bank of India, bank of Maharashtra, union bank. तो ये जितने भी नौ हैं, टोटल नाइन बैंक है जो इंडिया के हैं, ये आप ऑनलाइन पेमेंट आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो अगर नेट बैंकिंग है तो। कोशिश कीजिए कि मैक्सिमम यूजर्स, मैक्सिमम कंज्यूमर्स आप सभी लोग नेट बैंकिंग का यूज़ करें, क्योंकि नेट बैंकिंग करने से आपका पेमेंट Atomy को जल्दी मिल जाता है और पेमेंट सेटल होने में टाइम नहीं लगता, वो उनके लिए इजी होता है। तो कोशिश कीजिए मैक्सिमम जो एटोमियंस हैं वो नेट बैंकिंग यूज़ करें। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। Atomy India online shopping portal में आप किस प्रकार से ऑनलाइन ऑर्डर प्लेस करना है, इसके 11 स्टेप्स हैं जो कि मैंने आपको बताए हैं, और आप इस प्रकार से अपना ऑनलाइन शॉपिंग ऑर्डर कर सकते हैं। डेफिनेटली आने वाले टाइम में इंडिया के अंदर सेल्स मास्टर और डायमंड मास्टर की लाइन लगने वाली है 11 नवंबर से, और Team Warrior के जो लीडर्स हैं वो एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड सेटअप करने वाले हैं मास्टरशिप प्लान का। तो डेफिनेटली हम सब लोग मिलकर बहुत बड़ा करेंगे। और अभी तक आप में से किसी मेंबर्स ने अगर ज्वाइन नहीं किया तो आप ज्वाइन कर सकते हैं Team Warrior India के साथ। आपको और आपकी पूरी टीम को Team Warrior एजुकेशन सिस्टम का फुल सपोर्ट मिलेगा ग्लोबली। और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि आपकी टीम के अंदर ऑर्डर कैसे लगाएं, कैसे प्लेस करें, इसकी सही जानकारी, सटीक जानकारी आपकी टीम को मिल सके दोस्तों। Thank you very much दोस्तों।